ले जनाब, तो बात करते हैं कि जो लोग हमारे साथ इस कोर्स के अंदर चल रहे हैं वो किस तरीके से हमारे साथ मिल के सीख सकते हैं और आपका नेक्स्ट टास्क क्या है। डिस्कॉर्ड का सर्वर जो है उसका मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वेबसाइट का लिंक भी दिया हुआ है, आपके पास सारे लिंक्स मौजूद हैं। ख़ासतौर पे व्हाट्सएप का जो चैनल का हमारा लिंक है उसको भी आप ज्वाइन करें। अब होता यह है कि अक्सर औकात आप में से काफ़ी लोगों को पता ही नहीं होता कहाँ पे कंटेंट अपलोड हो गया और क्या चीज़ें चल रही हैं। उनके लिए एक छोटी सी बात मैं बता दूँ कि आपने जब छः माह का कोर्स हमारा है उसकी वेबसाइट को रोज़ाना अपने पास सेव करके रखें और रोज़ाना इसको रिफ़्रेश करके यहाँ से रिफ़्रेश करते जाएँ और इसको देखते जाएँ, ठीक है। अगर आप रिफ़्रेश करते जाएंगे, देखते जाएंगे, then you can have an idea कि एट the end आपके पास यहाँ पे डे वाइज सारा कंटेंट अपलोड हो रहा है। अब मैंने आप लोगों को पहले बता दिया कि रिकरेंट न्यूरल नेटवर्क और नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग पे कल हमारे लाइव लेक्चर जो चल रहे थे। अब एनएलपी के ऊपर एलएसटीएम क्या होता है और जीआरयू क्या होता है, हिस्ट्री क्या है एल, एलएसटीएम की और जीआरयू वगैरह की, वो सारा यहाँ पे हम अपलोड कर रहे हैं। फिर टाइम सीरीज़ मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया हुआ है और आपसे रिक्वेस्ट है कि आज और कल का दिन लें और टाइम सीरीज़ के ऊपर अपना पूरा, अ, जो है वो काम स्टार्ट कर दें। ये सारी वीडियोस अगर टोटल मैं मिलाऊं तो मैक्सिमम आपके पास तीन से साढ़े तीन घंटे की बनती हैं टाइम सीरीज़ की, और अगर आप टाइम सीरीज़ की ये सारे के सारे लेक्चर्स देख लेंगे then it will be easier for you. मैंने ऑलरेडी एक रिकॉर्डेड वीडियो यहाँ पे डाल दी है जिसका नाम है प्रॉफिट मॉडल को यूज़ करना फ्रॉम मेटा। ये फेसबुक का एक मॉडल है जिसे आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं। हमारे कोर्स के सारे के सारे कोड गिटहब के ऊपर भी मौजूद हैं। अगर मैं यहाँ पे गिटहब पे जाऊँ, गिटहब के ऊपर, और यहाँ पे अगर मैं आपके पास रेपोजिटरी का लिंक जो है ऑलरेडी मैंने दिया हुआ है, अगर आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे then you can find the whole thing. ये सिक्स मंथ्स की है मेरी जो गिटहब की प्रोफाइल के ऊपर ये पूरी रेपोजिटरी है। एक एक कोड हमने यहाँ पे अपलोड किया हुआ है, एवरीथिंग is here. अगर आप सिर्फ क्लिक करेंगे फॉर एग्जांपल यहाँ पे Deep Learning के ऊपर, तो Deep Learning के सारे के सारे कोड्स आपको मिल जाएंगे। और मैंने R N N, L S T M, G R U, time series का एनालिसिस, स्टॉक मार्केट का एनालिसिस, ये सारे का सारा मैंने अपलोड कर दिया है। Even though in future I am also talking about web scraping, stock market and web scraping आप कैसे कर सकते हैं यूजिंग याहू फाइनेंस की लाइब्रेरी, और जो डायरेक्टली आपको स्टॉक मार्केट का डेटा उठा के देती है। Then अरीमा मॉडल क्या होता है, सरीमा मॉडल क्या होता है, सी एन एन कैसे हेल्प करेगा for us to work on these things, and then image classification, and then there are lot of other things. तो आपसे मेरी, अ, रिक्वेस्ट ये है कि जब भी आप, अ, इस रैपो को देखें तो प्लीज़ नेम्स के ऊपर ख़ास तौर पे गौर किया करें। फॉर एग्जांपल अगर ये फाइव यहाँ पे चल रहा है राइस डिजीज़ डिटेक्शन का, तो ये आपके पास फाइव बी और फाइव सी इसके बाद आएंगे, five A, five B, five C, at the end हमारे पास थर्टी नाइन ये वाला जो सरीमा का मॉडल आएगा। और इसके ऊपर लेक्चर मैं आज अपलोड कर दूंगा। आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि प्लीज़ इन लेक्चर्स को ज़रूर गौर से देखें। अगर आपने नहीं देखे हुए तो आप, आपसे आज ही मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आज बैठें और इन लेक्चर्स को कवर करें। उसकी वजह यह है कि जब आप इन इन कॉन्सेप्ट्स को समझ जाएंगे then I will again give you a lecture जिसके अंदर मैं C N N, R N N, L S T M, G R U, time series, इन पांच टॉपिक्स के ऊपर बात करूंगा और इंशाल्लाह हम एक पूरा दिन इस पे गुजारेंगे and that could be our next week weekend on Saturday. मेरी उम्मीद है कि नेक्स्ट वीक हो जाए या हम फ्राइडे को कर लें या हम थर्सडे या वेंसडे को कर लें, इट डिपेंड्स। इंशाल्लाह कल या परसों तक मैं आपको ये इन्फॉर्म कर दूंगा कि ये सारे का सारा तरीकाकार हमने किस तरीके से आगे लेके चलना है। और जब आप टाइम सीरीज़ एनालिसिस पे बात कर रहे होंगे then we will go towards two important stuffs. Two important stuff कौन कौन से हैं जी? पहला आपके आपने नाम सुना होगा ट्रांसफ़र लर्निंग का। ट्रांसफ़र लर्निंग क्या होती है इसके ऊपर हम बात करेंगे और ऑलरेडी क्रिएटेड या ऑलरेडी ट्रेंड मॉडल को यूज़ करेंगे for image classification, for text classification, for natural language processing, for time series analysis. Transfer learning को यूज़ करने के बाद हम अगली चीज़ पे मूव करेंगे जिसका नाम है generative artificial intelligence, generative AI. Generative AI किस तरीके से काम करती है हम उस पर फिर बात करेंगे। फिर हगिंग फेस के डिफरेंट किस्म के जो एल्गोरिथम है वो आपके सामने लेके आऊँगा। अब ये जितना भी मैंने कंटेंट आपको दिया है, आपकी ये आपकी जिम्मेदारी बनती है इसको प्रॉपर तरीके से अंडरस्टैंड करना और इसको समझना। अगर आप नहीं समझ पा रहे you can write down the questions on the comments in the comment section या डिस्कॉर्ड के सर्वर के अंदर, then I will try to reply on those questions. Let's see आप में से कितने लोग जो हैं वो इसके ऊपर काम करना स्टार्ट कर रहे हैं और किस तरीके से इसको आगे लेके चल रहे हैं। This was one of the things जो अभी आपको बताना ज़रूरी थी।